हेलो माई यूट्योब फैमली कैसे हो आप सब आपसवागत है फिर से मेरे नहीं क्यों लॉग में आज मैं बना रही हूं कुछ अलग मतलब बैगन का चोखा केलो भरता केलो और सारे भून के बनाते हैं मैं बॉइल करके बनाओंगी बढ़े अच्छे टेस्टी मतलब मिले थे मेरे को बांड भीज कोई बिज नहीं था बैगन इसे वाले बहुत अच्छा है था एसे वाल से बढ़ता बहुत अच्छा बनता है में लाहीं बहुत भरता आदा किलो यहां पर यूट्यकिंके मेरे देो नहीं को आदा केलो बहुत है तो देखो मैने चील लिया है और ऐसे काटा है बड़े बड़े पीस और यह मैं जरूर डालें इससे बहुत अच्छा टेस्ट होता है चोप्खे का या भूने में डालो या बॉल करो जैसे मर्जी करो इसको फैंकना मत कभी भी लोग फैंक देतें यह मत फैंकना और कुछ इसमें मैं डालूंगी एक आलू आलू से बड़ा अच्छा टेस्स आता है और क्रीमी और बड़ा मजेदर स्वाधिश्त बनता है यह देखो एक आलू चील कर लिए इसके भी मैंने चार टुकड़े कर लिए हैं एक में चार एक में चार ऐसे कर ले और इसको आधा गलासी पानी डाले पानी ज्यादा ना डा है तो आप मैं इसको दिखाती हूं क्या करना है इसका इसका टेस्स मजेदर इतना बढ़िया आता है ना गाइस आप एकीन चूले में भूनो उसको ठंडा करो फिर चीलो यह करो यह सब ताम जामी नहीं होगा डारेक्ट चड़ा दो चील चाल के दोदा के चड़ा दो और मै गवित दोता है आपका वह देखो मैंने ऐसे कि है बस बैंद में वैसे अल्रड़ी पानी चूर्टा है तो पानी गमी रहाए यह देखो मैंने उबाल लिया है एक सीटि में बन गया मैरा यह कभी मत फैंगना हाँ आपको पसंद नहीं है तो बाद में टड़के के बाद आप अलग भी कर सकते हो यह देखो मैंने इसको निकाल लिया है अब इसको मैंने मधानी से घोट लूँगी इसको मैंने अच्छे से दबा लिये मैश कर लिया है अच्छे से देखो एक तार भी पड़ा और काटने से आपको कीडे वीडे जो भी होते हैं छोटा कीड़ा यह वो और भूने में ना काला जल जाता है तो साफ करते हैं तो कीडे देखके निकालना पड़ता है ऐसे कर लोगे तो कीड़ों से भी वचोगे काई टाइम बचेगा आपका मैंने टमाटर यहां कद्दू गस करके ही डालना काटके डालोगे तो मुह में आएंगे और यहां पर मैंने मोटी मिर्ची काटके रखी है हरी मिर्ची जो भरवा मिर्च बनाते हैं हम शिमला मिर्च नहीं है यह मैं सबजी की तरफ फ्राइब भी करती हूं मिर्चे बहुत टेस्टी बनती है यह फिटेस्स थालो analyze price जाता है और यह पर बलात यह मैंने कड़ाई में डाल ली यह के लिइक जितने लोग हैं उसके कौदिंग खाना मनाते हैं के डाले हैं यह देखो मैने थोड़ा सा 2-3 कर लेना लस्तन की डालिएं चौप करके चोटी चोटी कर लेना इसको जलाना नहीं है सहरबस इसका कच्चापन निकल जाए तो आप मैं प्यास डालती हूँ प्याज भी मैंने दो ही काटें गाई दो टमाटर दो प्याज चोटा चोटा ऐसे काट लो चौप कर ले न देख लो इसको मैं ज्यादा नहीं भून ज्यादा भूंद होगे तो भरता काला हो जाएगा और बड़ा मज़े का बनाएगा यह कीन मानों ऐसे करके देखो आपका घर में भी पूरी स्मेल फैल जाती है वह भी नहीं बनेगा और एक सीटी में बनके भरता तियार हो जाएगा आपका यह देख लो अब इसे इतना फ्राइग किया है मैंने इसको जादा फ्राइग नहीं करेंगे इसको साइड कर दूंग तो मेंनस जादा लाल है लेशन भी जादल नहीं करा है लेषवन हऊ कर देखो आपको हरी मिर्च जाता अजब्स हब सी सब्सक्राइग जो अन्याल तो इसको पहले अच्छे सा इसका पानी सुखा लें बाद में सबको मिक्स करें यह देख लो कितना बढ़िया बनता तेस्ट भी अच्छा बनेगा आपके सबजी बहुत साधिस होगी खाने वाले भी तारीफ करेंगे एक बार मेरे स्टाइल से बना के देखो यह देख लो मज डाल देता है लसन के स्वाद से बहुत अच्छा और मैंने एक चोथाई ही डाले हल्दी और कश्मीरी लाल मिर चाहिए सुर्क मिच दरदरी मैं दरदरी रखती हूं यहां पे और स्वादसमसार नमक अब डाला जी बैगन देख लो इसमें पता चल रहा कि मैंने आलू डाले इतना बढ़िया बन के तियार हुआ है बहुत मजे का बना गाईज बहुत टेस्टी बना है अगर आपने अगर कुछ भूत भूत बहुत अब अब कुछ भP्र और एक बार ट्राइ करें बना के और मैंने उसको भी अलग किया मसाले को भरते बैगन को ही भून दियूं इसका पानी सुखाना है हमने वर न नंबर बढ़िया तड़का भी लगता है और सबजी में कोई मतलब बच्चे टमाटर आ रहा है यह आ रहा है वो भी नहीं करेंगे बच्चों को बहुत टेस्टी लगेगी यह मेरे तरीके से बनाए आप भी भरता और इसको इसका पानी अच्छे से जुकाएं आपका तेल जो स्वाद इस इतना स्वाद निकर के आया था ना गाइस मेरे को भूब लग रही है खाने की यह देख लो बहुत टेस्टी बनाता कुछ अलग स्टाइल से सारे डालते हैं कच्चा पन मिक्स करते हैं मैंने फ्राइ करके बनाए